हे फ्रेंड्स, welcome back. आज की रेसिपी है विंटर स्पेशल, बहुत ही स्वादिष्ट और पौष्टिक gud papdi, जो घर में रखी केवल तीन चीज़ों से बड़ी जल्दी से बन जाती है। तो इसके लिए लिया है एक कप गेहूं का आटा, आधा कप घी, आधा कप बारीक कटा हुआ गुड़, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। एक कढ़ाई लेते हैं और उसमें गर्म करते हैं आधा कप घी। जिस कप से नाप के हमने घी लिया है उसी कप से नाप के हम लेंगे एक कप गेहूं का आटा। और गेहूं के आटे को इस घी के साथ हमें भूनना है। गेहूं का आटा, घी और गुड़ हम तीनों को एक ही कप से मेजर करेंगे ताकि हमारी gud papdi परफेक्ट बने। तो घी और गुड़ का प्रमाण बराबर है और आटा उसका डबल लिया है। लगातार हिलाते हुए आठ से दस मिनट तक आटे को भूनेंगे। आटे का कलर ब्राउन होने लगता है और उससे खुशबू आने लगती है और वो थोड़ा घी छोड़ने लगता है। अगर घी कम लगता है तो दो टीस्पून घी और डालें। उसके बाद डालेंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। आटा अच्छे से भुन गया है, कलर ब्राउन हो गया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं, लेकिन अभी भी इसे हिलाते रहते हैं क्योंकि अभी कढ़ाई गर्म है, नहीं तो आटा नीचे से जल सकता है। देखिए आटा कितना अच्छा भुन गया है। अब उस प्लेट को ग्रीस कर लेते हैं जिसमें हमें gud papdi सेट करनी है। घी की मदद से इस तरह से ब्रश से हम इसे ग्रीस कर लेंगे। अब इस मिश्रण में हम डालेंगे आधा कप बारीक कटा हुआ गुड़। यदि आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप आधे की जगह पौन कप गुड़ भी ले सकते हैं। गुड़ को बारीक काटें या कद्दूकस कर लें। मिश्रण अभी गर्म है इसलिए गुड़ इसमें मेल्ट हो जाता है। गैस की फ्लेम अभी ऑफ ही है और इसे हम अब सेट होने के लिए रखेंगे प्लेट में। तो इस ग्रीस की हुई प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ऐसी ही एक विंटर स्पेशल गोंद के लड्डू की रेसिपी भी मैंने अपने चैनल में शेयर की है। वो लड्डू भी आप विंटर में बना सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट और स्वास्थ्यवर्धक लड्डू हैं। ये gud papdi की रेसिपी तो केवल 10 मिनट में बन जाती है और खाने में ये बहुत टेस्टी लगती है। अपने पसंद के ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश करें। बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता मैंने यहाँ लिए हैं, आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। एक कटोरी की मदद से इस तरह से प्रेस करते हैं तो ड्राई फ्रूट्स इसमें अंदर सेट हो जाते हैं। और जब ये गर्म है तभी इसके हम छोटे पीसेस कट कर लेते हैं। अपनी पसंद के आकार में आप इसे काट सकते हैं, लेकिन इसके पीसेस आप पूरी तरह से ठंडा होने के बाद अलग करें। तो विंटर में आप इस टेस्टी सी रेसिपी को ट्राई करें क्योंकि ये कभी भी आप बहुत जल्दी से बना सकते हैं और बच्चों को भी ये रेसिपी बहुत पसंद आती है। तो बहुत ही डिलीशियस gud papdi बन गई है। तो फ्रेंड्स, यदि ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Eat healthy, stay safe, bye bye, thanks for watching.